हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। फ्रेंड, जैसा कि आप सबको पता है कि हम अग्रवाल एग्जाम कार्ड बुक द्वारा UPSSSC VDO परीक्षा की प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवा रहे हैं दोस्तों। और अब तक हमारा प्रैक्टिस नंबर टेन का हिंदी सेक्शन हो गया है दोस्तों। आज हमारा प्रैक्टिस नंबर टेन का जीके के सेक्शन देखेंगे। जिन लोगों ने बाकी के प्रैक्टिस सेट नहीं देखे दोस्तों, हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको सारे प्रैक्टिस सेट के सेट मिल जाएंगे। और घटना चक्र की टोह सीरीज जो आई है दोस्तों, उसके भी सारे प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। किरण पब्लिकेशन की भी प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगी। तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जरूर जाइए, वहाँ पे आपको सारे प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे दोस्तों। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि डेली हमारा सुबह ग्यारह बजे जीके का लाइव प्रैक्टिस सेट होता है और रात आठ बजे हिंदी का लाइव प्रैक्टिस सेट होता है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का रहा है समान ज्ञान जानकारी का। निम्नलिखित दार्शनिकों और उनके दर्शन समूहों में से गलत जोड़ा ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का राइट आंसर दीजिए आप लोग फटाफट। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते जाइए राइट आंसर, और वीडियो के एंड में जरूर बताना कि टोटल क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही गए आपके। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक का जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी सही है यहाँ पर, ठीक है, ये आपका गलत है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ दो की तरफ। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो कह रहा है महाराष्ट्र का महानतम भक्ति कवि कौन था? क्वेश्चन नंबर एक सौ दो का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी सही है, तुकाराम। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन, खपत का मनोवैज्ञानिक नियम बताता है कि। चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, राइट आंसर कमेंट करिए आप लोग जल्दी जल्दी। देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन का जो सही उत्तर है ऑप्शन बी सही होगा यहाँ पर, आय में वृद्धि खपत के खपत में वृद्धि के बराबर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार कह रहा है जलवायु अत्युग्र है, वर्षा अत्यल्प है और लोग यायावर जमाखोर हुआ करते थे, यह कथन किस प्रदेश के लिए सही है? क्वेश्चन नंबर एक सौ चार का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार का जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर बी सही यहाँ पर, मध्य एशियाई स्टेपीज। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, एक सौ पाँच की तरफ। एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाले महानतम पुर्तगाली गवर्नर थे। क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच का राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच का जो सही उत्तर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही यहाँ पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ छः कह रहा है अंग्रेज शासक चार्ल्स द्वितीय को किसकी राजकुमारी से विवाह करने के लिए बम्बई दहेज में दिया गया था? क्वेश्चन नंबर एक सौ छः का सही उत्तर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 106 का राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन बी सही है, पुर्तगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 107 है, निम्नलिखित में से कौन सी अर्थव्यवस्था बाजार बाजारोन्मुखी अर्थव्यवस्था है? क्वेश्चन नंबर 107 का उत्तर दीजिए आप लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर 107 का राइट आंसर ऑप्शन बी से होगा, पूंजीवादी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108 है, भारतीय संविधान ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली कहाँ से ली है? क्वेश्चन नंबर 108 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 108 का जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी सही है, कनाडा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 109 कह रहा है, भारतीय संविधान ने राजनीति के निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिए हैं? तो आप लोग क्वेश्चन ठीक से पढ़ लीजिए, फिर हम ऑप्शन देखते हैं यहाँ पर। ठीक है, देखिए यहाँ पर ऑप्शन बाकी दिख रहे हैं आपको, कनाडा से, यूनाइटेड किंगडम से, यूएसए से या आयरलैंड से। क्वेश्चन नंबर 109 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 109 एक बार फिर से देख लीजिए आप, भारतीय संविधान ने राजनीति के निर्देशक सिद्धांत कहाँ से लिए हैं? चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा क्वेश्चन नंबर 109 का ऑप्शन डी से होगा, आयरलैंड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह दस, गुप्त संवत निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्थापित किया गया था? क्वेश्चन नंबर 110 का राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 110 का जो सही उत्तर है यहाँ पर ऑप्शन ए से होगा, चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा गुप्त संवत की स्थापना की गई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 111 कह रहा है, निम्न में से किसकी रचना हर्षवर्धन ने नहीं की थी? क्वेश्चन नंबर 111 के राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 111 का जो सही उत्तर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, हर्षचरित। ये बाणभट्ट ने किया था हर्षचरित में, ठीक है। और रत्नावली, नागानंद, प्रियदर्शिका, ये सारी चीज, ये सारे हर्षवर्धन की रचनाएं हैं। हर्षचरित बाणभट्ट ने लिखा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 112, ईमेल का जनक किसे माना जाता है? क्वेश्चन नंबर 112 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 112 का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी सही है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, किसी संगठन में के इंट्रोडक्टरी वेब पेज को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 113 का राइट आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 113 का जो सही उत्तर है दोस्तों वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, होम पेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्तन आवर्त फलन होते हैं, यह नियम किसने प्रतिपादित किया? क्वेश्चन नंबर 114 का राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, सही उत्तर आप लोग चुन के कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 114 का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी सही है, मेंडलीफ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 115, निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रण केवल गैस कहलाता है? बताइए। क्वेश्चन नंबर 115 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 115 का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी सही है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 116, एक ऐसी अवधि में जब अर्थव्यवस्था की कीमतों में बढ़ोतरी होती है और उसके साथ अर्थव्यवस्था की गतिविधियों में कमी आती है तो यह डैश का मामला है। क्वेश्चन नंबर 116 का राइट आंसर दीजिए। ऐसी स्थिति में क्या होता है? 116 का सही उत्तर दीजिए। इसका जो सही उत्तर है दोस्तों सो 116 नंबर का वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 117, गहरे समुद्री गोताखोरों के श्वसन के लिए ऑक्सीजन के तनुकरण के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 117 का बताइए राइट आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर 117 का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए सही है, हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118, जल का स्थानांतरण है। 118 का राइट आंसर करिए आप लोग फटाफट। क्वेश्चन नंबर 118 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, ए और बी दोनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 119 है, चंद्रमा पर कोई अंतरिक्ष यात्री नली की सहायता से नींबू का शरबत क्यों नहीं पी सकता? क्वेश्चन नंबर 119 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 119 का सही उत्तर ऑप्शन बी सही है, चंद्रमा पर कोई वायुमंडलीय वायुमंडल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 119 का ऑप्शन बी सही है, चंद्रमा पर कोई अंतरिक्ष यात्री नली की सहायता से नींबू का शरबत नहीं पी सकता क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल का अभाव होता है। ठीक है, तो यही आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 120 का रहा है, एक समान गति वाले पिंड डैश। दो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, त्वरित नहीं होता, त्वरित हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सही है, त्वरित नहीं होता। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 121 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 121 कह रहा है, अतिरिक्त बिट जो किसी बाइट के साथ जुड़ी रहती है हो। 121 का राइट आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर 121 का सही उत्तर ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 122 का रहा है, सुपर कंप्यूटर कितने बिट के आकार वाले शब्दों का प्रयोग करता है? क्वेश्चन नंबर 122 का सही उत्तर ऑप्शन डी सही है, 64। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, ई आर मॉडल का कंपोनेंट है। क्वेश्चन नंबर 123 का सही उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 123 का राइट आंसर ऑप्शन डी से ही होगा यहाँ पर, ऑल यानी या सभी जो आपको दिया गया है यहाँ पर ये सारे होते हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 124 है, डैश नेटवर्क में नेटवर्क वायरों के सिरे टर्मिनेटरों से जुड़े होते हैं। क्वेश्चन नंबर 124 का सही उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 124 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125 है, डिजिटल सिग्नेचर संदेश के लिए डैश नहीं दे पाते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 125 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 126, निम्नलिखित में से कौन सा एक समाज है? 126 का उत्तर दीजिए आप लोग। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, जितने लोग लाइव देख रहे हो प्लीज़ वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। 126 का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127, ग्रामीण शब्द की व्याख्या में लैंडिस ने निम्न में से किस तत्व की चर्चा की नहीं की? 127 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 127 का जो सही उत्तर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, जजमानी व्यवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 128, पूर्ण रूपेण हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड जो 1826 में कलकत्ता में कानपुर के संपादक के संपादकत्व संपादकत्व में प्रकाशित हुआ था, इसके संपादक थे। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस का सही उत्तर ऑप्शन बी से ही होगा यहाँ पर, पंडित सदल पंडित जुगल किशोर मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 129, उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया। 129 का राइट आंसर दीजिए, ऑप्शन सी सही है, 2001 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130 है, निम्न में से प्रदेश का कौन जनपद उत्तराखंड, हरियाणा तथा हिमाचल प्रदेश के साथ सीमा बनाता है? क्वेश्चन नंबर 130 का राइट आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर एक सौ तीस का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन यहाँ पर जो आपका सही होगा सी सही होगा, सहारनपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस, क्षेत्रफल के घटते क्रम में सही विकल्प का चयन करें। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर दिख रहा है आपको। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं बाकी के ऑप्शन। घटते क्रम में आपको देखना है कि कौन सा सही है। तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी सही होगा इसका, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस है, उत्तर प्रदेश के सबसे पूर्वी और पश्चिमी जिले हैं। एक सौ बत्तीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस का सही उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी सही है, बलिया और शामली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस है, निम्नलिखित कलाकारों में से मियंडरिंग पास्चर्स ऑफ मेमोरीज पुस्तक किसने लिखी है? क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस का सही उत्तर ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस, what went wrong what went wrong पुस्तक की लेखिका कौन है? क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस का उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, किरण बेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा अपने सुंदर सागर पुलिनों के लिए सबसे अधिक सुविख्यात है? क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस का सही उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही यहाँ पर Goa. Next question, question number एक सौ छत्तीस है, इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू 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 का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस का जो सही उत्तर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस, डी एन ए नाइट्रोजन आधार डैश के कारण आर एन ए से भिन्न होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस का सही उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति डैश थी। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस का सही उत्तर ऑप्शन ए से है, उचित समाज समतावादी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस, निम्नलिखित विदेशी भाषाओं में से कौन सी भाषा मुगल शासनकाल में भारत के दरबारों में व्यापक रूप से प्रचलित थी? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का उत्तर दीजिए आप लोग।
देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का जो राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी फारसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस, अशोक मेहता समिति डैश से संबंधित थी। एक सौ चालीस का सही उत्तर ऑप्शन सी सही है, पंचायती राज से। ठीक है, अशोक मेहता समिति पंचायती राज से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस कह रहा है निम्नोक्त में से कौन विश्व विरासत सूची में शामिल नहीं है। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, पटना महावीर मंदिर ये विश्व विरासत सूची में शामिल नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस का रहा है ए सुटेबल बॉय किसके द्वारा लिखी गई किताब है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस का सही उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, विक्रम सेठ द्वारा लिखी गई है ए सुटेबल बॉय। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरालीस की तरफ, निम्नलिखित में से कौन सा असम का प्रसिद्ध त्यौहार है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरालीस का उत्तर दीजिए। असम का प्रमुख त्यौहार कौन सा है इसमें से। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट एक सौ चौवालीस नंबर क्वेश्चन, हास्य गैस का रासायनिक रूप स्वरूप है। लाफिंग गैस जिसे कहते हैं उसका रासायनिक स्वरूप क्या है। एक सौ चौवालीस का राइट आंसर जो है वो ऑप्शन सी सही है, नाइट्रस ऑक्साइड। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस है, क्लोरीन है। चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, क्लोरीन क्या बताना है आपको। तो देखिए क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है इसका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस कह रहा है पश्चिम में कौन सी नदी काफ़ी हद तक उत्तर प्रदेश की सीमा निर्धारित करती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है, यमुना नदी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस का जो सही उत्तर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, कंकरीली पथरीली। नेक्स्ट है एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है। वेरी इजी क्वेश्चन, सभी को पता होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस का जो राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी सही है यहाँ पर। ठीक है, मथुरा में सबसे कम वर्षा होती है और सबसे अधिक वर्षा गोरखपुर में होती है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास कह रहा है निम्न जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है। एक सौ उनचास का राइट आंसर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास का जो राइट आंसर है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, सिद्धार्थ नगर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर, संत रविदास नगर, ठीक है, ये आपका उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास की तरफ। दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस प्रैक्टिस सेट का। प्रदेश में पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा समानता बढ़ती है, कम होती है, कोई अंतर नहीं आता, पहले घटती है फिर बढ़ती है, क्या ऑप्शन सही होगा ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास का राइट आंसर आप लोग करिए और ये भी बताइए कि टोटल पचास क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही गए हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा और जो हमारे चैनल पर नए हो हमारे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि हम डेली सुबह ग्यारह बजे लाइव प्रैक्टिस जीके करते हैं और रात आठ बजे हिंदी का प्रैक्टिस सेट होता है। तो आप चैनल को Subscribe जरूर करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, कम होती जाती है। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा कंप्लीट हो गया प्रैक्टिस नंबर टेन तक, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए आप लोग अच्छी तैयारी करते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।